और देखिए, विधानसभा चुनाव में मतदान के बाद सभी प्रत्याशियों को अब 3 दिसंबर का बेसब्री से इंतजार है। चित्तौड़गढ़ में Congress प्रत्याशी Surendra Singh Jadawat ने गुरु नानक जयंती के मौके पर आयोजित कार्यक्रमों में शिरकत की। फर्स्ट इंडिया से खास बातचीत में Surendra Singh Jadawat ने अपनी जीत का दावा करते हुए राजनीति में आए बदलाव पर भी खुलकर अपने विचार रखे। इसको लेकर Congress प्रत्याशी Surendra Singh Jadawat से खास बातचीत की सहयोगी पी के अग्रवाल ने।
विधानसभा चुनाव के दौरान निश्चित तौर पर जिस तरह से प्रत्याशियों ने मेहनत की, लेकिन मतदान के बाद राहत तो ली है, फिलहाल नींद वाली बात है वो तीन दिसंबर के बाद ही ठीक से आ पाएगी, ऐसा लोगों का मानना है। लेकिन हमारे साथ सक्रिय राजनीति में 45 साल का जीवन बिता चुके Surendra Singh Jadawat इस बार Congress से प्रत्याशी थे चित्तौड़गढ़ से, निश्चित तौर पर पूरी तरह अपनी जीत के प्रति आश्वस्त भी हैं, जानने की कोशिश करेंगे। जिस प्रकार से इस बार का चुनाव रहा, दिनचर्या भी बदली, इन दौरान जिस प्रकार से कैंपेनिंग होती है, अब कैसा फील कर रहे हैं आप?
देखिए, बहुत अच्छा, क्योंकि जो मेहनत कार्यकर्ताओं ने की और ख़ास तौर से युवा कार्यकर्ता और महिला कार्यकर्ताओं ने, उन्होंने बहुत मेहनत की है और जो परिणाम निकल कर के आएगा वो युवाओं की मेहनत, युवा का वोट प्रतिशत Congress को बहुत अच्छा मिला है, महिलाओं का वोट प्रतिशत बहुत अच्छा मिला। और उसका कारण है मुख्यमंत्री ashok gehlot साहब ने जो महंगाई राहत कैंप लगा करके महिलाओं को जो स्मार्टफोन दिए, मैं जो उनको पेंशन मिल रही है, जो भी सात गारंटियां उन्होंने दी है, जो राशन किट उनको डबल देने की बात कही है, ऐसी कई चीज़ें मैं उनको रोडवेज़ के अंदर उनका आधा किराया लग रहा है और महिला को मुखिया बनाया चिरंजीव के अंदर योजना में भी, तो निश्चित रूप से महिलाओं का इस बार डाइवर्जन काफ़ी देखा गया कि महिलाओं ने अंडर करंट था और उन्होंने महिलाओं ने वोट दिया है। और युवा
महिलाओं ने वोट दिया है, अंडर करंट था, सब कुछ था, लेकिन इस बार के चुनाव में ऐसा लगा कि जो नीतियां हैं, जो योजनाएं हैं, सब गौण हो गई। लास्ट में तो सोशल मीडिया बाहर शुरू हो गया।
अब देखिए, चुनाव आजकल बहुत अलग तरीके का होता जा रहा है, ये चिंतनीय भी है और सोचनीय भी है, लेकिन <clears throat> अच्छे लोग आएंगे तो राजनीति सही रहेगी। ऐसे लोग जो पाँच साल तक जनता के बीच में रहे नहीं, काम करे नहीं, और वो एक महीने के अंदर सारा वो कर जो उन्होंने करने की जो आदत डाल दी है वो निश्चित रूप से चिंतनीय है।
सर, आप जीत के प्रति आश्वस्त हैं पूरी तरह और आपकी जितने भी समर्थक हैं, कार्यकर्ता हैं, वो भी जीत के प्रति आश्वस्त हैं। दिनचर्या में जो बदलाव रहा उसके बाद अब कैसा है?
देखिए, दिनचर्या तो आप जानते हो, सुबह से फिर दो तीन घंटे की नींद निकाली इस बार हमने, कार्यकर्ताओं ने भी, मैंने अकेले नहीं, कार्यकर्ताओं ने भी। और जो कार्यकर्ताओं ने इस बार चौकसी रखी है, जो पिछले 2018-13 में जो यहाँ गंदगी फैलाई गई थी उसको रोकने के लिए कार्यकर्ताओं ने रात रात भर जाग करके आँखों में नींद काटी है। और उसी का परिणाम है कि जिस दिन उन्होंने पोलिंग था उस दिन ज़बरदस्त उत्साह था उनके अंदर, ज़बरदस्त उन्होंने पोलिंग कराई है। 90, 95, 98% पोलिंग हुई है गाँवों के अंदर।
ये प्रदेश में दिनों दिन चेंज होता जा रहा है, आप समझ रहे हैं?
आप ये तो है, ये <clears throat> जो सिद्धांतवादी राजनीति करने का जो वक्त था वो अब रहा नहीं है। अब उसमें अगर समझौता हो जाता तो ठीक, कुछ लोग जो समझौता नहीं कर पाते फिर वो चलेंगे भी नहीं। और राजनीति में सिद्धांत होना चाहिए, मैं ये मानता हूँ। सिद्धांतहीन राजनीति उचित नहीं है राजनीति में।
सिद्धांत विहीन राजनीति होती जा रही है तो लगता है आजकल राजनीतिक मूल्य भी खत्म होते जा रहे हैं, कुछ ऐसा सामने आता है। दूसरा, जितने भी विकास कार्य कराते हैं, एक जिम्मेदारी बनती है सरकार की कि विकास कार्य कराए, लेकिन विकास कार्यों का परिणाम अगर जनता के सामने फिर दोबारा से जाए और जब समझने को नहीं मिले तो अजीब सा नहीं लगता?
ये बात आपकी सही है कि विकास गौण होता जा रहा है, ये बात सही कह रहे हो आप। व्यक्तिगत योजनाएँ और व्यक्तिगत ये काम जो है वो बहुत ज़्यादा हावी हो चुके हैं। पहले गांव के लोग एक स्कूल खुल जाता था तो पूरा गांव स्कूल के नाम पे वोट दे देता था, अब वो चीज़ है ही नहीं। अब तो अलग ही लोगों के अपने विचार बन गए हैं कि ये हो गया तो हो गया, रूटीन है उनके लिए, कोई ये तो दायित्व सरकार का करना ही होगा उसको।
तो ये थे चित्तौड़गढ़ विधानसभा से Congress के प्रत्याशी Surendra Singh Jadawat. बड़ी बात कहते हैं कि निश्चित तौर पर राजनीति के मूल्य बदलते जा रहे हैं, जो विकास कार्य हैं वो गौण होते जा रहे हैं, व्यक्तिगत लोगों के लाभ की बात सामने आती है जब वो बात करते हैं। लेकिन फिलहाल उन्होंने बहुत अच्छी बात ये कही है कि अब सक्रिय राजनीति है उससे वो संन्यास ले लेंगे, यानी चुनाव नहीं लड़ेंगे, सिर्फ ये अंतिम चुनाव था, बाकी की पार्टी के सपोर्ट में वो आजीवन कहते हैं कि जब तक मेरा खून का कतरा कतरा है तब तक मैं पार्टी के लिए देता रहूंगा, जहां मेरे समर्थकों के लोगों के पार्टी के लोगों का पसीना बहेगा वहां मेरा खून बहेगा। लेकिन बड़ी बात यह है कि बड़ी उम्मीद है उन्हें और निश्चित तौर पर तीन तारीख को रिजल्ट उनके फेवर में आने वाला है। कैमरा पर्सन चंद्रेश जैन के साथ PK Agarwal, first India news, Chittorgarh.